अपनी हर्ताल को सफल बनाने के लिए फेडरेशन ने अपनी पूरी ताकत लगा दी है महगाई भत्ता समेत चार सूत्रिय मांगों को लेकर 36 गड कर्मचारी अधिकारी फेडरेशन ने 27 सितंबर को एक दिन के हर्ताल का एलान कर रखा है प्रदेश भर के कर्मचारी हर्ताल में शामिल होने के लिए सामुही का वकाश की सूचना अपने उच्च पदस्त अफसरों और विभागों को दे रहे हैं वहें फेडरेशन के पदाधिकारी प्रदेश भर में संपर्क अभियान भी चला रहे हैं सरकारी ऑफिस में जाकर कर्मचारीयों अधिकारीयों ने समर्थन मांगा है फेडरेशन के नेताओं का कहना है कि उनके हरताल के आहवान को व्यापक समर्थन मिल रहा है बता दें कि फेडरेशन ने मोदी की गारंटी में शामिल डिये समेत अन्य मांगों को लेकर चरण बद आंदोलन कर रहा है आंदोलन की अगली कड़ी में फेडरेशन ने 27 सितंबर को एक दिन के हरताल की घोशना कर रखी है फेडरेशन के संयोजक कमल वर्मा ने बताया कि चुकी मांगे पूरी करने के संबंध में सरकार की तरफ से अब तक कोई भी पॉजिटिव रिस्पॉंस नहीं मिला है इसलिए 27 सितंबर को एक दिवसी हरताल होना तै है वहीं प्रांतिय प्रवक्ता चंदरशेखर तिवारी ने बताया कि फेडरेशन ने करमचारी मांगों को लेकर चार स्तरिया अंदोलन किये जाने की घोशना की थी तीन चरण के आंदोलन के बाद भी राज्य सरकार ने करमचारियों की जायज मांगों को अब तक पूरा नहीं किया है इसकी वज़ा से फेडरेशन से जुड़े संगठनों के लाखों करमचारी एक दिवसीय हरताल में शामिल होंगे अगर उसके बाद भी मांगे पूरी नहीं होती है तो करमचारी अनिश्चित कालीन हरताल पर जाने के लिए बाद्धे हो जाएंगे फेडरेशन के प्रदेश प्रवक्ता चंदर शेखर तिवारी ने कहा कि उनकी मांगों में केंदर के समान महंगाई भत्ता जुलाई 2019 से लंबित महंगाई भत्तों का एरियर चार स्तरिय वेतनमान केंदर के समान ग्रिह भाड़ा भत्ता और अरजित अवकाश नगदी करण 240 दिन की जगह 300 दिन किये जाने की मांग शामिल है बियो रिपोर्ट एन पीजी निउस झाल